मेरी दुनिया है तुझ में कहीं, तेरे बिन मैं क्या कुछ भी नहीं। ये
ये।
हरे कृष्णा, राधे राधे। भक्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे Kishori kripa चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको न्यू ईयर के पहले दिन की कुछ झलकियाँ दिखाएंगे। हमने न्यू ईयर कैसे मनाया, सारा दिन हमारा कैसे गया। तो सबसे पहले हमारी लाडो रानी के और लड्डू गोपाल जी के दर्शन कर लीजिए। और हमने इनको सबसे पहले गुलाब का फूल दे करके इनको नए साल की ढेर सारी बधाइयाँ दी, इनका आशीर्वाद लिया। और देखिए कितनी प्यारी लग रही है हमारी लाडो रानी। और यहाँ पे बैठे हैं छोटे से कन्हैया हमारे। तो फ्रेंड्स, सुबह में पंचामृत स्नान कराया और नए वस्त्र धारण कराए हमने इनको। और देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं। तो सुबह में श्रृंगार आरती करने के बाद दूध का, मिठाई का, गजक का भोग लगाया। उसके बाद करनी थी इनके खाने की तैयारी। तो खाने में बनाना था इनके लिए कुछ मीठा, जिसमें कि मैंने बनाया गाजर का हलवा, खीर, पूड़ी, सब्जी और आलू की कचौड़ियाँ बनाई थी। और फ्रेंड्स, कचौड़ी के साथ मैंने मीठा दही भी रखा था ठाकुर जी के लिए। और इनको भोग लगाने के बाद उसके बाद हमने सबको विश करना शुरू किया, क्योंकि वो भी काम बहुत ज़रूरी होता है। और सबको फिर जैसे फ़ोन करना और मुबारकबाद देना, सबका आशीर्वाद लेना, ऐसे करते करते और घर का काम करते करते हो गई थी संध्या। संध्या की दोबारा से फिर मैंने इनकी धूप दीप जलाया, आरती की, घर के मंदिर में दिया जलाया, दहलीज पर दिया जलाया, तुलसी जी की आरती की। सारा काम करने के बाद उसके बाद हमने यहाँ पे माखन मिश्री का केक तैयार किया कान्हा जी के लिए। और माखन मिश्री का केक मैं आपको बता चुकी हूँ, बहुत ही आसान होता है बनाना। और क्योंकि कान्हा जी का फेवरेट होता है तो मैं इसी का केक कट कराती हूँ। और थोड़े से मैंने ड्राई फ्रूट्स डाल दिए थे उसके ऊपर और तुलसी पत्र रख दिया था। उसके बाद एक कैंडल लगाई। उसके बाद फ्रेंड्स ये आए थे कान्हा जी के लिए कुछ गिफ्ट, वो कान्हा जी को दिए। क्योंकि लड्डू गोपाल हमारे बाल रूप में हैं तो ये सारी चीज़ें देने से जैसे बच्चे खुश हो जाते हैं ना, ऐसे ही हमारे प्रभु भी खुश नज़र आ रहे थे। और फ्रेंड्स, हम लोगों ने मिलके फिर उनका केक कट कराया और सुंदर सुंदर भजन चल रहे थे पीछे और हम लोग बहुत खुश थे, क्योंकि क्योंकि कोई भी दिन हो, कोई भी त्यौहार हो, हमारे लड्डू और लाडली की सेवा से ही शुरू होते हैं। और इन्हीं की सेवा से दिन कब समाप्त हो जाता है पता ही नहीं चलता। और हम सब साथ हैं, साथ में इनकी सेवा करते हैं। बस ये जो पल होता है ना, ऐसा लगता है बस थम जाए ये पल। और ये सब कुछ प्रभु की कृपा से ही हो पाता है। तो, तो उसके बाद लड्डू लाडली को हमने भोग लगाया केक का। और फ्रेंड्स, हम हर शाम को जो है कीर्तन करते हैं हरे कृष्णा का, तो वो हम आज कैसे भूल सकते थे। हमने आज भी हरे कृष्णा महामंत्र का कीर्तन किया।
और डेली तो मैं अकेले ही शाम को करती हूँ क्योंकि हस्बैंड ऑफिस रहते हैं और शाम को बेटा जाता है ट्यूशन, तो लेकिन आज तो सभी की छुट्टी थी तो, तो हम सभी ने मिलके कीर्तन किया, भजन गाए, नृत्य किया। और कान्हा जी के देखिए मुंह पे माखन मिश्री लगा हुआ है और सच में कितने प्यारे लग रहे हैं, मैं आपको क्या बताऊं फ्रेंड्स, बहुत सुंदर श्रृंगार हुआ था इनका। और आप लोग ज़रूर बताना कि आज का श्रृंगार दर्शन आपको कैसा लग रहा है। और उसके बाद फ्रेंड्स हमें जाना था इस्कॉन, लेकिन इस्कॉन क्योंकि हमारे घर से काफ़ी दूर है और बहुत ठंड हो रही थी, बिल्कुल भी धूप नहीं थी पूरा दिन और बहुत ही ख़राब मौसम हो रहा था। तो हम लोग आए फिर अपने घर के पास जो हमारे मंदिर है खाटू श्याम बाबा का, और साथ ही में इसी मंदिर में ना बहुत सारे देवी देवता हैं। तो सबसे पहले प्रसाद चढ़ाया, उसके बाद हमने खाटू श्याम बाबा को इत्र सेवा दी। बोल हारे के सहारे की जय। तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छे से दर्शन हो गए हम लोगों के। और यहाँ पे कुबेर देवता की मूर्ति भी पधारी गई है और प्राण प्रतिष्ठा हुई है इनकी न्यू ईयर पे, और बहुत ही सुंदर स्वरूप है भगवान का। और इसके बाद हमने सभी देवी देवताओं के दर्शन किए क्योंकि मंदिर में सभी देवी देवता हैं और सामने की तरफ माता दुर्गा विराजमान हैं। लेकिन यहाँ पर इतनी ज़्यादा लाइटिंग हो रखी है ना कि वीडियो में माता दुर्गा का फेस आ ही नहीं पाता है। और मंदिर आकर ना बड़े ही मन को ना जैसे शांति मिलती है, बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद अपनी लाडली जी के दर्शन किए, कृष्ण कन्हैया के दर्शन, देखिए कितना मुस्कुरा रही हैं राधा रानी हमारी। सुंदर सुंदर दर्शन करने के बाद, और यहाँ पर ना काफ़ी सारे ज्योतिर्लिंग बने हुए हैं, बहुत सारे शिवलिंग हैं यहाँ पे। तो फ्रेंड्स नए साल के दिन हमें मंदिर ज़रूर जाना चाहिए, कुछ दान पुण्य ज़रूर करना चाहिए। तो और फ्रेंड्स दान हमेशा गुप्त रूप से किया जाए तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरह से गया हमारे न्यू ईयर का पहला दिन। तो एक बार फिर से आप सभी को न्यू ईयर की हार्दिक शुभकामनाएं। आपका पूरा साल बहुत अच्छा रहे, सारी इच्छाएं भगवान की कृपा से पूरी हों। हरे कृष्णा, राधे राधे।